Hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Riddhi Chaudhary and you are watching Rids Artwork. So friends, last video में मैंने watercolor exercise part 1 दिखाया था। आज की वीडियो में हम watercolor exercise part 2 करेंगे। गाइस, अगर आप watercolor बिगनर हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जैसे कि हमने पार्ट वन में फाइव ब्लॉक्स बनाए थे स्केल यूज़ करके, वैसे ही हमें इस वीडियो में स्केल यूज़ करके सिर्फ एक ब्लॉक बनाना है। और गाइस, अगर आप अभी तक आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को हमारे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम तक से मिलते जाएं। सो गाइस, आप देख सकते हैं हमने स्केल यूज़ करके पूरा ब्लॉक अच्छे से बना लिया है। हमने लास्ट वीडियो में फ्रेंड्स आपको याद होगा अगर, तो हमने फाइव ब्लॉक्स बनाए थे और फाइव शेड्स बनाए थे। इसमें भी हमें फाइव कलर शेड्स ही बनाने हैं एक ही कलर को यूज़ करके, और हमें याद रखना है कि हमें डार्क कलर ही यूज़ करने हैं, हमें कोई लाइट कलर यूज़ नहीं करना है। लाइक येलो और ऑरेंज, हमें ये सब कलर्स लाइट होते हैं तो हमें ये नहीं यूज़ करना है, हमें डार्क कलर्स यूज़ करना है। आप रेड यूज़ कर सकते हैं, डार्क ग्रीन, डार्क ब्लू, ये कलर्स आप यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज, आप देख सकते हैं मैंने watercolor यूज़ करके फर्स्ट जो मार्क बनाया है वो बिल्कुल डार्क कलर बनाया है, बिल्कुल डार्क शेड है ब्लू का। और अब हम जो सेकंड मार्क बनाएंगे हम वो थोड़ा सा लाइट रखेंगे, यानी कि हम उसमें थोड़ा सा वाटर की कैपेसिटी ज़्यादा रखेंगे। ऐसे ही करते करते हमें फाइव मार्क्स बनाने हैं टोटल। और जो है हमारा लास्ट मार्क बनेगा वो बहुत ही लाइट बनेगा, उसमें वाटर की कैपेसिटी ज़्यादा होगी और कलर की कम होगी। और गाइज़, आपको ये बात याद रहे कि जब हम watercolor यूज़ कर रहे हों तो हमें थोड़ा सा ब्रश अच्छी क्वालिटी का यूज़ करना है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोई हाई क्वालिटी का या हाई ब्रांड का कोई ब्रांडेड ब्रश यूज़ करें। कोई लोकल शॉप से भी आप नॉर्मल सा ब्रश भी बाय कर सकते हैं। ये नॉर्मल सा ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ और इसके लिए कोई हाई क्वालिटी की watercolor शीट या कोई हाई क्वालिटी की ड्राइंग शीट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल ड्राइंग शीट यूज़ कर सकते हैं जो स्कूल में हम यूज़ करते हैं। मैं भी स्कूल में जो बच्चे यूज़ करते हैं वही वाली ड्राइंग शीट यूज़ कर रही हूँ इस टाइम। और इस एक्सरसाइज को आप जितना ज़्यादा करेंगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, आप उतनी ही ज़्यादा watercolor में परफेक्ट होते जाएंगे। ये आप लोगों को बहुत आगे तक हेल्प करेगी। आपको इससे ब्रश पे कंट्रोल आएगा, आपको वाटर कितना यूज़ करना है वो अच्छे से समझ में आने लगेगा। आपको दे, आप देखिए जो मैंने फाइव मार्क्स बनाया आपको उसमें टोटल अलग शेड्स दिख रहे होंगे सब में। जो फर्स्ट ब्लॉक है वो कितना डार्क है और जो लास्ट ब्लॉक है वो कितना लाइट है इस टाइम आप खुद देख सकते हैं।
सो गाइस आप इस एक्सरसाइज को ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं और मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। मेरा Instagram account Rids dot artwork के नाम से है। और अब हम जो है ब्लॉक में स्टार्ट कर रहे हैं कलर करना तो हमें ब्लॉक में किस तरह से कलर करना है? लास्ट में वीडियो में हमने एक ब्लॉक में पूरा एक कलर किया था, अब हमें इसमें शेड्स के हिसाब से करना है। जो शेड्स हमने ऊपर बनाए हैं उसी शेड्स के हिसाब से हमें नीचे करना है। हमें ऊपर शेड्स को ध्यान में रख के उन्हें देखते रहना है बीच बीच में और साथ में नीचे कलर करना है। सो गाइज़ आप देख सकते हैं मैंने फर्स्ट मार्क के नीचे जो कलर किया है वो एग्जैक्टली उसी शेड का है जिस शेड में हमने फर्स्ट मार्क बनाया है। अब हम सेकंड मार्क के नीचे जब हम कलर करेंगे तो हम सेकंड मार्क के अकॉर्डिंग करेंगे और वैसे ही हमें आगे भी करना है। थर्ड मार्क के नीचे हम थर्ड मार्क के अकॉर्डिंग कलर यूज़ करेंगे, उसमें कैसे वाटर यूज़ करना है और आप लोग को ब्रश पे कंट्रोल किस तरह से करना है उसके लिए आप ब्रश को थोड़ा सा खड़ा करके लाइन के पास करके यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि कलर के कलर जो है लाइन के बाहर ना जाए। सो गाइज़ ये watercolor exercise part 2 है और watercolor exercise part 1 का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखा है तो आप लोग उसे भी देख लीजिएगा और उसे भी ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और ये मैं जल्दी watercolor exercise part 3 भी अपलोड करूँगी, उससे भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो इन एक्सरसाइजेज से आप लोगों को खुद बहुत फ़र्क पता चलेगा, आप इन्हें ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा। गाइस ब्लॉक में आप कलर करते टाइम ऊपर की तरफ ज़रूर जो हमने मार्क्स बनाया है उनको ध्यान में रख के करिएगा, उन्हें बीच बीच में देखते रहिए जैसे मैं कर रही हूँ, और आपको भी बिल्कुल वैसे ही करना है। मैं बीच बीच में ऊपर मार्क्स को देखती जा रही हूँ जिससे कि हमें पता रहे कि हमें कौन सा कलर कौन सा शेड बनाना है। आप लोग देख सकते हैं जिस शेड के नीचे जो कलर करा है वो बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही है। गाइज़ अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको हमारी नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिले। Thank you so much for watching.